हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और welcome back to my channel. तो यहाँ पे मैं सूप वगैरह, जो सूप अर्घ दिया जाता है तो उसकी तैयारी में लगी हुई हूँ। तो सारे फल वगैरह मैं यहाँ पे सजा रही हूँ। तो जितने भी फल थे सबको मैंने बहुत अच्छे से साफ़ कर लिया, धो लिया पानी से। और मैं उसे आ, मतलब दीदी यहीं पे है, वो मुझे बता रही है, लेकिन उनका फास्टिंग होता है तो इसलिए मैं उनकी हेल्प कर देती हूँ। तो वो मुझे बताते जाएंगी, मैं वैसे वैसे सारे फल और जो भी ठेकुआ बनता है और जो भी प्रसाद है सब मैं सूप में लगाऊंगी। सिंदूर तो सबसे पहले सिंदूर वगैरह लगाया जाता है, फिर चावल जो होता है तो अच्छत वगैरह डाला जाता है, उसके बाद सारे फल और उसके बाद जो भी प्रसाद, तो सारा फल मैंने यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, मैंने साफ़ करके रख लिया है। तो यहाँ पे हम लोगों के यहाँ जोड़ा सूप भी लगता है, तो सब पे मैं पहले अच्छत वगैरह डाल रही थी। तो मुझे आता नहीं है गाइस, तो जैसे जैसे मुझे दीदी बता रही थी तो मैं वैसे वैसे कर रही थी। और ये जो सूप जो मतलब तैयार किया जाता है तो एकदम मतलब कपड़े वगैरह एकदम साफ़ होना चाहिए और नहा के किया जाता है, और चूड़ी वगैरह सब कुछ एकदम न्यू होना चाहिए, तभी ये करना चाहिए, क्योंकि बहुत ही छठ जो छठ व्रत होता है बहुत ही कठिन होता है और मतलब डर लगता है कि कहीं कोई गलती ना हो जाए, तो इसलिए बहुत ही नियम, इसमें बहुत नियम होता है। तो इसलिए जो कुछ भी होता है तो मुझे जो भी नहीं पता होता सब मैं दीदी से पूछ के और मैं करती हूँ। तो देख सकते हैं आप लोग, ये शाम के अर्घ की तैयारियाँ यहाँ पे मैं कर रही हूँ। तो ये दिन का टाइम है, तकरीबन ग्यारह बारह बज रहे थे। तो मॉर्निंग में मैंने ठेकुआ का हम लोगों ने प्रसाद बनाया था और दिन में बारह बजे के लगभग मैं यहाँ पे आ, इसको डाला बोला जाता है, जो कि बांध के लेके जाया जाता है। तो वही मैं सूप पे, सूप में ही अर्घ दिया जाता है। बहुत लोग मतलब जो पीतल का जो थाली होता है, सूप होता है, उसमें भी देते हैं। तो जिस जिसको जैसा मतलब जिसको जैसा सुविधा होता है लोग वैसे आ, मतलब इस व्रत को करते हैं। और जैसा कि है जैसा कि है भगवान तो भाव के भूखे होते हैं, तो बस मन में श्रद्धा भक्ति होनी चाहिए और मन एकदम सच्चा होना चाहिए। और सबसे बड़ी बात है कि किसी भी व्रत को कितना भी कर लीजिए, बस मन सच्चा होना चाहिए, तो भगवान उस चीज़ को देखते हैं।
क्योंकि भगवान जो होते हैं वो भाव के भूखे होते हैं, ना कि उनके लिए ये सब कोई मायने नहीं होता है कि आप उनको क्या अर्पण कर रहे हो। बस आप उनको एक दिया भी अर्पण कर दोगे, वो भी सच्चे मन से तो भगवान उसको भी ग्रहण कर लेते हैं। तो मेरा यही मानना है कि आ, मतलब भाव सच्चा होना चाहिए और मतलब श्रद्धा होना चाहिए। किसी भी पर्व को करना है तो एकदम श्रद्धा से कीजिए, चाहे आपके पास सारा चीज़ अवेलेबल हो या ना हो। मेरा अपना पर्सनल यही सोच है। और सबसे बड़ी बात है कि कोई भी इंसान अगर पूजा करता है और बड़ों बड़ों की इज़्ज़त ही नहीं कर रहे हैं, किसी का दिल दुखा रहे हैं तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। पूजा पाठ बिल्कुल भी एकदम सच्चे मन से और श्रद्धा से करना चाहिए। और पूजा कर, पूजा में दिखावा भी बिल्कुल नहीं होना चाहिए कि हमने मतलब ये अर्पण किया, वो अर्पण किया, बिल्कुल भी नहीं। जो भी भगवान तो जो भी देखते हैं, वो ये देखते हैं कि भक्त उनके प्रति कितना श्रद्धा भाव रखते हैं और उनकी पूजा ही सफल होती है। गरीबों पे दया करनी चाहिए, अपने से जो भी बड़े हैं उनकी इज़्ज़त करना चाहिए, माँ बाप की इज़्ज़त करना चाहिए। मेरा तो ये मानना है गाइस कि ये सब चीज़ें, ये सब चीज़ें करने से भगवान ज़्यादा खुश होते, प्रसन्न होते हैं। ये सब तो बस दिखावा होता है कि आप मतलब ये उनको भगवान जी को अर्पण कर रहे हैं, लोग क्या क्या अर्पण करते हैं, बट सच्ची श्रद्धा वही होती है जो आप सच्चे दिल से भगवान जी को मतलब अर्पण करते हैं। अगर किसी गरीब गरीब की आप मतलब मदद करते हैं तो उस चीज़ से भगवान जी ज़्यादा प्रसन्न होते हैं, मेरा यही मानना है। तो चलिए बहुत सारी बातें हो चुकी है, तो यहाँ पे मैं मतलब फटाफट यहाँ पे तैयारी मतलब कर रही थी, सारे फल मैं रख रही थी। तो जो सो जोड़ा सूप जो लगता है गाइस, तो उसमें ना जैसे डबल फल लगते हैं, जैसे कि अगर आप मतलब कोई भी सेब हो या कोई भी फल हो तो वो जोड़ा लगता है। तो मुझे दीदी साइड से बता रही थी तो मैं वैसे ही डाल रही थी। और ये सब मेरा पहला अनुभव था, क्योंकि मतलब मैं करती हूँ हमेशा, मतलब मिल के करती हूँ, लेकिन इस बार मुझे अकेले करना पड़ा था, क्योंकि मेरी देवरानी जी जैसा कि मैंने बताया वो किचन वगैरह संभाली हुई थी और मैं इधर कर रही थी, क्योंकि बस मैं और मेरी देवरानी जी हमेशा होते हैं साथ में और मिलके करते हैं। और दीदी तो फास्टिंग में होती हैं तो वो कहाँ से करेंगी, बट वो गाइड करती हैं हम लोगों को। तो और मुझे बहुत अच्छा लगता है गाइस, मुझे ये सब करना बहुत अच्छा लगता है, मैं बहुत दिल से करती हूँ। मैं मुझसे जो बन पड़ता है मैं दिल से कर लेती हूँ बस। और मुझे लगता है सब कुछ टाइम से हो जाए तो ज़्यादा अच्छा, ज़्यादा बेटर है, तो मैं एकदम टाइम से कर लेती हूँ। मुझे जो काम मेरे मतलब मुझे जो मिलता है वो काम <laughs> मैं तो एकदम टाइम से कर लेती हूँ। तो मैंने सोचा चलो आप लोग के साथ शेयर करती हूँ कि किस तरह से मतलब डाला वगैरह या सूप वगैरह सजाया जाता है। वैसे मैंने छठ पूजा का ब्लॉग डाला हुआ था पिछले।